Hello and welcome to my channel space with Aakash. देखो, आज बात करेंगे jupiter की और jupiter के कुछ ऐसे फैक्ट की जो आप लोगों को जरूर जानने चाहिए। शुरू से शुरू करते हैं। Jupiter का जन्म सूर्य की उत्पत्ति के महज 40 लाख साल के अंदर हो गया था और ये सौरमंडल का सबसे पुराना ग्रह और सबसे बड़ा ग्रह है। अब अगर बात की जाए jupiter की सतह की, तो जन्म से ही jupiter गैस जाइंट है, जिसमें 90% हाइड्रोजन, 10% हीलियम और 0.07% मीथेन, पानी, अमोनिया और चट्टानी धूले हैं। आप सोच रहे होंगे कि jupiter पर ठोस जगह होगी, लेकिन नहीं, jupiter पर कोई भी ठोस जगह नहीं है। अगर jupiter के आकार की बात की जाए तो jupiter पृथ्वी से 11 गुना अधिक विशाल है और सूरज से पांचवां ग्रह है। जैसे सूरज की किरणों को पृथ्वी तक पहुंचने के लिए 8 मिनट लगते हैं, उसी तरह jupiter पर पहुंचने के लिए 43 मिनट का समय लगता है। अगर jupiter के एक दिन की बात की जाए तो यहाँ पर 10 घंटे का दिन होता है, लेकिन सूरज की एक परिक्रमा पूरी करने में करीब 12 सालों का समय लेता है। यानी पृथ्वी पर 12 साल बीत जाएंगे, उसके बाद जाके jupiter पर एक साल होगा। अगर jupiter के मून्स की बात की जाए तो jupiter के 95 मून्स हैं, जिनमें से 4 सबसे बड़े मून हैं आयो, यूरोपा, गैनीमेड और कैलिस्टो। अगर jupiter के गैनीमेड मून की बात की जाए तो वो बुध ग्रह से भी बड़ा है और सौर मंडल के 205 मून में से सबसे बड़ा मून है। और अगर बात की जाए jupiter के यूरोपा मून की तो वहां पर पानी के महासागर हो सकते हैं और नासा 2024 में वहां पर मिशन लॉन्च करेगा। आप में से बहुत लोग ये बात नहीं जानते होंगे कि jupiter के रिंग्स हैं और इन्हें 1979 में नासा के वॉयजर 1 अंतरिक्ष यान द्वारा खोजा गया था। ये इतने छोटे-छोटे गहरे कणों से बने हैं कि इन्हें सूरज की रोशनी के अलावा इन्हें देखना नामुमकिन जैसा है। Jupiter के वायुमंडल की बात की जाए तो ये ज्यादातर 3 परतों से बना है जो कुल मिलाकर 71 किलोमीटर तक फैली हुई है। पहली परत अमोनिया बर्फ से बनी हुई है, मध्य परत वह अमोनियम हाइड्रोसल्फाइड क्रिस्टल से बनी हुई है, सबसे भीतरी परत पानी, बर्फ और वाष्प से बनी हो सकती है। Jupiter के वायुमंडल में हर जगह तूफान चलता रहता है, जिसमें से कई 335 मील प्रति घंटे की रफ्तार तक पहुंच जाते हैं। आपने jupiter पर रेड जाइंट स्पॉट का नाम जरूर सुना होगा। यह इतना चौड़ा तूफान है कि यह पृथ्वी को आसानी से निगल सकता है, यानी कि इस रेड जाइंट स्पॉट में एक पृथ्वी आसानी से जा सकती है। Jupiter पर यह तूफान काफी लंबे समय से चल रहा है, लेकिन 1878 से इसे लगातार देखा जा रहा है। Jupiter पर इस रेड स्पॉट की खोज 1665 में इतालवी खगोल शास्त्री जियान डोमेनिको कैसिनी द्वारा खोजा गया था। तो ये थे jupiter से जुड़े कुछ फैक्ट। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।